जै मातादी इस वीडियो में आज हम बात करेंगे राहू और बुद्ध की युती अगर जनम कुल्ली के किसी भी गर में हो यानि राहू और बुद्ध इकठे किसी भी गर में बैठे हो तो क्या फल मिलेंगे किस गर में क्या फल है और क्या उपाय करने जाए इन सबी चीजों क बात करेंगे वीडियो के आखिर तक भने रही है राहू और बुद्ध जब भी आपस में मिलते हैं तो जनम कुली में चंदर्मा और ब्रस्पती ये कहीं भी बैठे हुए हो इनके फल हमेशा खराफ हो जाते हैं याने कि गुरू और चंदर्मा दोनों खराफल देने वाले होते हैं राहू और बुद्ध का मेल वैसे तो एक से लेकर के छे गरों में ठीक माना जाता है लेकिन 7 से 12 गरों में अच्छा फल नहीं माना जाता अब किस गर में क्या फल है क्या उपाई करने चाहिए इन सबी चीजों की बात करेंगे राहु जिसको हाथी माना गया है बुद्ध जिसको बक्री माना गया है इन दोनों की युती के फलो और उपायों की चर्चा करेंगे पहले गर की बात करते हैं पहले गर में अगर ये मेल बैठा हुआ हो तो इसका खराब असर सिरफ संतान के उपर पड़ता है यानि कि संतान की पैदैश में संतान लाल किताब में संतान को बेटा कहा गया यानि कि बेटा बेटे के सुख में कमी आ तो बेटा होगा नहीं अगर बेटा जैनम ले ले तो उसका सुख मिलने में कोई ना कोई परशानी या वो खुद परशान रहे लगन के अंदर बैठा हुआ ये मेल दिमाग तेज देगा, बुद्धी अच्छी देगा, हर चीज को बहुत जल्दी समझने वाला इंसान होगा, सीखने वाला होगा तो यहां बैठा हुआ बुद्ध भी फिर अच्छा फल नहीं देगा, शराम मास से परहेज रखना जरूरी होगा, दूसरे गर की बात करते हैं, दूसरे गर में भी ये दोनों एकठे ठीक मानेगे हैं, मंदिर का गर है, दूसरा गर धरमस्थान का है, इसमें ये मेल बहुत अच्छा माना गया है, बुद्धी अच्छी देता है, दिमाग अच्छा देता है, बोलने से जुड़े काम, बात करने से जुड़े हुए काम, पबलिक डीलिंग के कामों में अच्छे फल इंसान को मिलते हैं, शेर मार्किट से परहीज रखना जरूरी है, ऐसे लोगों को गर में उन, रसी, सूत और निवार के गोले नहीं रखने चाहिए, अगर गर में पड़े है, तो उसको पहले गर से ही पूरा खोलिए, खोल करके फिर बाहर फिंकिए, दियान रखिए, बिना खोले, बाहर नहीं फिंकना, लाल किताब के अनुसार, इन गोलों के अंदर हमार बागे लिप्टा है, तो गर में ही पहले उसको जब खोलोगे, तो बागे एक तरह से आपका खुलेगा, और फिर उसको बाहर फिंकना जरूरी होगा, और साथ ही, ऐसे इनसान, मैंने आपको बताया, पब्लिक डिलिंग के काम, या बच्चों की पड़ाई लिखाई से जु आजाता है, तीसरे गर की बात करते है, तीसरे गर में राहु तो उचका माना जाता है, बुद, लाल किताब के अंदर, बुद अगर तीसरे गर में राहु के साथ होगा, तो मंगल को देखना जरूरी है, अगर मंगल अच्छा होगा, तो बुद अच्छा है, अगर मंगल ख किसी भी company के अंदर अगर job करने वाला होगा तो उस company को अच्छे अच्छे ideas दे करके उस company को बहुत अच्छी position पर ले करके जाने की हिम्मत रखने वाला होगा और खुद भी अगर business करें खुद के business के अंदर बहुत अच्छी तरकी पाएगा ideas, planning कैसे business को बढ़ाना है और उनक चोथे गर में बैठ करके जब चंदर्मा को थोड़ा कमजोर करता है तो ये मन की हिम्मत को कमजोर करता है अगर कहीं भुद खराब ववस्ता में हो गया तो फिर ये depression और आत्मत्या थक भी करवा देता है ऐसे में चोथे गर में ये मेल हो दिमाग, बुद्धी, सब कुछ अ software या hardware से जुड़े हुए कामों के अंदर इंसान अच्छा करता है ऐसे लोगों को क्या उपाय करना चाहिए शमशान गाट का पानी कांच की बोतल में बर्क करके उसको घर में जुरो स्थापित कीजिए और तांबे का छेद वाला पैसा चांदी की चेन में डालके गले में पांचवे गर में बैठा हुआ ये मिल ब्रस्पती के फलों को तो जरूर खराब करता है लेकिन बुद के फल फिर भी ठीक रहते हैं ऐसे में तांबे का छेद वाला पैसा गले में पहना बहुत जरूरी है पिता और पढ़ाई के सुखोगली अगर पढ़ाई के अंदर दिक पिता को जीवन में सेहत और कामदंदे की तकलिफे तो तांबे का छेद वाला पैसा गले में पहनी और 60 गराम चांदी का ठोस आती स्टील या चांदी की कटोरी में गंगा जल में डिबो करके उसको सोने वाले कमरे में रखिए अच्छे फल जरूर मिलेंगे पढ़ाई और पिता को फाइदा होगा और आगे जाके संतान सुख भी मिलेगा छटे गर में ये मेल अच्छा माना गया है दोनों उचके मानेगे है अच्छा रुपया पैसा सुख समरिदी अच्छी देने वाले होते हैं इंसान अपनी बुद्धी तेज दिमाग से अपने बिजनेस को आ राबसर शादी शुदा जीवन के उपर और डेली सॉर्स ओफ इंकम पे भी बढ़ता है कई बर इंसान अपने चाल चलन को खराब करके बद्धनामी जैसे हलाद भी बना लेता है खास करके इनका संबंध अगर गुरू के साथ हो या राहु गुरू की राशियों यानि के द बादिल लगातार सास उखे नारिल बिना पानी के इसको जल परवा करना जरूरी है गर में गंगा जल जाता रखिये और शादी के बाद अपने सुसराल से सो ग्रम चांदी की इड जरूर लेकर के रखिये ये उपाई कीजिए आठवे गर के अंदर ये मेल अच्छा नहीं म जाए तो ये बहुत ज़्यादा खराब योग देता है जो रुपया पैसा सुक समरीदी सब को खराब करने वाला होता है इसके उपाई होने बहुत जरूरी है शमशान गाड का पानी कांच की बतल में बरके गर में रखिये नाक्षेदन 96 दिनों के लिए बीच में से करवान बहुत जरूरी है उसमें चांदिया सोना पहनना बहुत जरूरी है और साथ ही हर साल में एक बार आठ दिन लगातार आठ खोटे सिक्के जो पहले चलते थे दस पैसा 20 पैसा उनको जलपरवा करना जरूरी है रोज आठ सिक्के लेने हैं 96 दिनों के लिए नाक्षेदन और छ अच्छानी माना जाता, दोनों नीच माने जाते हैं, यहां राहू बहुत ज़्यादा बिगड़ जाता है, बिगड़ा हुआ आथी होता है, जो बाग्या का गर है, नोवा गर, बाग्या को तो खराब करेगा, इसाती सुक सम्रिद्धी रुपया पैसा, और नोवे गर के 90 दिनों के लिए नाक्षेदन जरूरी है, 43 दिन लगातार मिटी के लोटे में मश्रूम बरके मिटी का डिकल लगा के मंदिर में दीजिए, अगर बुद्धी को लेके दिकते हैं, या बाग्या बिलकुल साथ नहीं दे रहा, या बिजनस पूरी तरह से ठप है, तो 43 दिन य लगातार एक काला सफेद कंबल मंदिर में दे दीजिए, ये दसमें गर के अंदर बैठा हूई ये इमेल, शनी के नुसार चलेगा, अगर शनी अच्छा है, तो राहू और बुद्ध ठीक फल दे जाएंगे, काम के अंदर अपनी बुद्धी से इंसान ठीक ठक तरक्य कर ल लगातार एक हरा नारियल इसको मंदिर में दिलवा दीजिए, मंदिर में रखाईये, साल में एक बर ये उपाई कर दीजिए, हरे नारियल वाला फायदा होगा, ग्यारवे गर के अंदर बैठा हूआ ये मेल अच्छा नहीं माना गया, कमजोर माना गया है, ब्रस्पती को ख तकलीफे, लाब का गर है तो लाब को खराब करने का काम करता है राहूर बुद्ध की दशा के अंदर तकलीफे आती है, तामबे का छेद वाला पैसा गले में पहना जरूरी है ग्यारा दिल लगातर ग्यारा खुटे सिखे इनको जल्परभा करना जरूरी है और अगर लाब को लेके ज़्यादा तकलिफ है पैसा फसा हुआ है पिता से नहीं बन रही तो वजन के दस्वेसे का कच्चा कोईला जल प्रवा कर सकते हैं शम्षान का पानी कांच की बोतल में बरके गर में रखी है बारवे गर में तो ये मेल खराब बहुत माना गया है दोन पानी कांच की बोतल में बरके गर में रखना जरूरी है रहु बुद्ध की यूती के अंदर और साथ ही 27 दिल लगातर एक खाली मटका डखका लगा कर के जल परवा किजिए और एक स्टील का छला बिना जोड़ वाला अपनी सबसे बड़ी उंगली में पहनी है और साथ ही राहु के लिए वजन के दस्वेसे का कच्चा कोईला जर्पलवा कीजिए समय समय पर हाथी को मूलिया खिलाते रहिए लाभ होगा सिरफ ये उपाई कीजिए राहु और बुद्ध की यूती से बचा जा सकता है जिन गरों में ये अच्छी मानी गई है वो भी बताई है जि इन गरों में भी आपकी यूती हो आँखे बंद करके ये उपाई कर सकते हो परशानिया जरूर दूर होगी इसी तरह से हम और भी विश्यों पर जुड़े रहेंगे इजाज़त दिचे जै माता दी